जब हम steps of construction लिखते हैं तो सबसे पहले हम लिखेंगे draw a line a b equal to 4.5 cm जो हमने हाँ सबसे पहले लिया था दूसरा step हम लिखेंगे draw an arc with center b and our radius 5.5 cm जैसे हमने यहां से लिया था बी को सेंटर माना था और रेडियस 5.5 cm कर लिया था यहां पर एक आर्क ड्रा किये तिसरे step में हम लिखेंगे draw another arc with center a अब यह a को हम center मानेंगे and radius 7 cm जो डाइगनल हमें दिया था तू मीट प्रीवियस आर्क प्रीवियस आर्क एट सी जो यहां सी पर मिलेगा जो आर्क हमने लिया था उसको जॉइन कर दिया फॉर्थ स्टप हमारा रहेगा draw an arc फिर से एक arc ड्रा करेंगे with center c and radius अब c को center मानते हुए एक radius हम लेंगे radius कितना c से d हम आपकर जाते हैं तो 4 cm यह ले लिया उसके बाद 5th step हमारा रहेगा draw another arc अब दूसरा एक arc लेना यह वाल आर्क जो a से center मानते हुए with center a and radius अब यहां से radius कितना आएगा a से तूंकि 6 cm AD तो 6 cm को हम एक radius लेंगे to cut the previous arc previous means पिछला पिछला जो हमने यहां c से लिया अब a से भी उसको cut करेंगे previous arc 8 d d पे काटा last step में हम लिखेंगे join b c a c c d and a d यह होगी आपका b c को भी जोड दिया a c को भी जोड दिया c d और a d सब को जोड दिया उसके बार हम लिखेंगे last में हम लिखेंगे thus a b c d is the required क्यों quadrilateral यह आपका रहा answer तो students next जो है question हम next वीडियो में देखेंगे क्योंकि यहां network जो है बहुत slow है इस वज़ा से वीडियो जो है upload नहीं हो पाते हैं कि अ